हेलो गाइस हमने समोसे बनाए हैं। क्योंकि ये बहुत टेस्टी होते हैं। समोसे खा लो। हेलो गाइस हम लोग समोसे बना रहे हैं।
अस्सलाम वालेकुम। शादमा ने तो आपको बता ही दिया है कि आज हम क्या बनाने जा रहे हैं, तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू करते हैं। इसके लिए हमने लिए हैं चार मीडियम साइज़ के आलू। जो मैंने उबाल लिया था, उबालने के बाद इसे मोटा मोटा मैश कर लिया है। आप चाहे तो छुरी से काट भी सकते हैं डाइसेस में। अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूंगी, अगर जो आपको पसंद हो अलग से भी आप वो ऐड कर सकते हैं। मैंने कटा हुआ हरा धनिया लिया है, आप हरी मिर्च भी ले सकते हैं, क्योंकि शाहजमान को खाना था तो मैंने मिर्च का कम इस्तेमाल किया। आधा छोटा चम्मच से भी कम मैंने लाल मिर्च ली है। आधा चम्मच मैंने चाट मसाला लिया है। आप अपने हिसाब से क्वांटिटी को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। भुना पिसा ज़ीरा लिया है, ये भी आधा चम्मच है। और नमक मैंने यहाँ पे जो लिया है उसको मैंने आधा यूज़ किया है, इसमें आधे चम्मच का भी थोड़ा डाला है क्योंकि चाट मसाले में पहले से भी नमक होता है। आधे का इस्तेमाल हम आटा गूंदने के लिए करेंगे। और मैंने इसमें थोड़ी सी डाली थी खटाई, आप चाहें तो नींबू के रस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अपने टेस्ट के हिसाब से और भी मसाले इसमें डाल सकते हैं या कम कर सकते हैं। मैंने ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं किया है, मैंने वही मसाले यूज़ किए हैं जो मुझे पसंद है और मेरे बेटे को पसंद है। यहाँ पे मैंने एक कप भर के चीज़ ली है, ये ब्लेंड चीज़ है, मोज़रेला और चेडर चीज़। आप ये इसे स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह पे आप कोई भी सब्ज़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन चीज़ मुझे और मेरे बेटे को पसंद है तो मैंने इसमें ऐड करी है। ये टोटली ऑप्शनल है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आलू ज़्यादा टूटे ना, जो मैंने पहले से ही इसको मैश करके रखा है लेकिन थोड़ा मोटा मोटा रखा है, तो अगर हम ज़्यादा अच्छे से इसको मैश कर लेंगे तो आलू का भुर्ता टाइप का बन जाएगा, जो खाने में इतना मज़ेदार नहीं लगेगा कि कहीं पे थोड़ा थोड़ा आलू का टेस्ट आना चाहिए। अब हम समोसे का आटा तैयार कर लेंगे, जिसके लिए मैंने मैदे का इस्तेमाल किया है। आप आधा मैदा और आधा आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने दो कप यहाँ पे मैदे का लिया है और हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक जो उस टाइम पे बचा हुआ था स्टफिंग के टाइम पे। उस नमक को ऐड करने के बाद मैं मैदे के रेशियो के हिसाब से मैं इसमें देसी घी डालूंगी। आप रिफाइंड ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने देसी घी का इस्तेमाल किया है। मैंने चार चम्मच देसी घी डाले हैं। अगर पर कप मैदे में दो चम्मच देसी घी जाएगा तो आप अपने देसी घी और मैदे की क्वांटिटी को इसी हिसाब से घटा और बढ़ा सकते हैं। हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि मेरा तो रेशियो परफेक्ट था, लेकिन अगर आपका कम और ज़्यादा लगे तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। आपको मुट्ठी बना करके देखना है और मुट्ठी में अगर अच्छे से आपका आटा दब रहा है तो इसका मतलब है कि आपका मोइन अच्छा है। थोड़ा पानी लगा करके हमें इसे अच्छे से गूंद लेना है। पानी देखिए कि ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पहले हम थोड़ा ही थोड़ा डालेंगे और ये इतना सॉफ्ट हो जाए तो हम इसे ढक करके रख देंगे। पंद्रह मिनट ढक के रखने के बाद में आप इसे देखेंगे तो ये इस तरह से सॉफ्ट हो चुका होगा। अब हम इसकी छः से सात इसकी इस लोई बन जाएंगी, जिस लोई में आपके कम से कम दस से बारह समोसे तैयार हो जाएंगे आराम से। ध्यान रहे आपके सारे लोइयां एक ही साइज़ के होने चाहिए और हमें इसे इतना पतला बेलना है कि ये ना तो बहुत मोटे में आए और ना ही बारीक हो जाए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा, इससे हमें आगे की वीडियो के लिए मोटिवेशन मिलता है और चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाइएगा।
देखिए जिस तरह से मैं बेल रही हूँ ऐसे ही आपको लंबा लंबा करके बेल लेना है और बेलने के बाद इसे छुरी से काट करके दो हिस्से कर लेने हैं। हमें पानी लेना है और इसके कोन जो बनाएंगे इस कोन के हर जॉइंट पे हम पानी को लगा करके इस कोन को तैयार कर लेंगे और इसमें एक चम्मच स्टफिंग डालेंगे। आप अपने हिसाब से स्टफिंग को और समोसे के शेप को बढ़ा भी सकते हैं और छोटा भी कर सकते हैं, जितना आपको पसंद हो। मुझे मीडियम साइज़ पसंद है, ये आराम से खा लिया जाता है। मैंने देखिए अभी छः समोसे बनाए हैं, बाकी मेरे चार पेड़े रखे हुए हैं, मैं बाद में बनाऊंगी। मुझे अभी छः ही समोसे बनाने की ज़रूरत थी।
और
समोसों को फ्राई करने के लिए मैं यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल कर रही हूँ और मेरा तेल बिल्कुल ही हल्का है। मैं इसके अंदर इतने ही समोसे डालूंगी जो एक बार में आराम से आ सके। हमें धीमी ही आंच पे फ्राई करते रहना है। इसे फ्राई करने के लिए कम से कम 10 से 15 मिनट लगेंगे। धीमे धीमे आंच पे आप इसे धीमे चला चला करके कलर दीजिएगा। स्टार्टिंग में हमें इसे बिल्कुल भी नहीं चलाना है। ये देखिए मेरे समोसे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। मुझे 16 से 17 मिनट लगे थे इन्हें फ्राई करने में।
अंदर से
चटपटे बाहर से क्रिस्पी समोसे हमारे बन करके बिल्कुल तैयार हैं और इसे आप केचप और मीठी चटनी के साथ में सर्व कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।
मैं अपने समोसे समोसे वीडियो अच्छे लगे तो लाइक करिए, वीडियो शेयर करिए। अरे समोसे ये क्या ताजे समोसे।